कि खुशी प्रसंता आनंद प्रमानंद आज के युग में ज्यादा तर लोगों के लिए एक सपना थप बनता जा रहे हैं सपने के मानिद हो गया है इतना विजी है इतना परेशान है इतना टेंशन में डूबा है ये भूल सा गया है खुशियां भी कोई चीज होती है याद नहीं आता उसे कि खुल के कब हांसा था खाना पूरती लोग करते रहते हैं उपर उपर से ठाके भी लगाते रहते हैं लोगों ने बड़ी कोशिश की अच्छा परियास किया कई शेरों में इसके कलब बने हैं वो सामने खड़े होके अजी बगरी मूँ करके या हा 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 हो हो करते हैं ताकि दूसरे लोग भी उनको देखके हंसे नैचुरली किसी को हंस्ता देखके थोड़ा हंसी आ जाती है लेकिन जब तक अंदर खुशी नहीं होगी वो बहार की खुशी वो माइने नहीं रखती अंदर की खुशी आत्मिक खुशी आज गाइब सी होती जा रही है आत्मिक शान्ति आत्मिक प्रसन्नता लाने के लिए परमपिता शास्त नाम शामस्तान जी दादा रहबर ने यह सच्छा सौदा बनाया चलाया कि टैंशन फरी रहो दिमाग पे बोज ना लो ज्यादा सोचो ना चलते बैठके लेटके काम धंदा करते ओम हरी अल्ला वही गुरु गौड खुदा रब को याद करते रहो तो आप अपने गम को गलत कर पाएंगे टैंशन फरी हो पाएंगे सुन्तुस्ती अंदर ले आएंगे तभी माले की किरपाद्रिष्टी के लायका बन पाएंगे तभी सच्ची परसनता सच्चे आनंद का अनुभव होगा वरना तो खोखली हसियां हो गई हैं दिखावा हो गया है या फिर गंदी सोच के साथ लोग किसी को देख के हसते हैं मुस्कुराते हैं अदरवाइस नैचरली मुस्कुराना बड़ा मुश्किल हो गया है काम धंदे का बोज है बिजनिस वेपार का बोज है बेरोजगारी का बोज है और इनसान के अंदर इन सारी चीजों ने एक तुफान खड़ा कर रखा है बच्पन से लगता है कपड़ा लगता खिलोना कहीं देखता है उसका बोज महसूस करता है कि मेरे पास क्यों नहीं दीरे दीरे बढ़ता जाता है इच्छाएं भी बढ़ती चली जाती है तो क्या बच्पन से ही अपने आपको कंट्रॉल करने का तरीका सीखना चाहिए आप किसी भी कंप्यूटर को किसी भी लैप्टॉप को किसी भी फोन को सीख सकते हैं कंट्रॉल कर सकते हैं लेकिन क्या कभी आपने अपने आपको कंट्रॉल करने के लिए टाइम दिया है आपका जो बिनावजा का गुस्सा है आपकी जो बिनावजा की इगो है जो कलैश होती है तो जगड़े होते है और अगर वो सही हो जाती है तो आप खुश हो जाते कभी आपने अपने अंदर की बुराईयों को साफ करने के लिए सोचा है थोड़ा सा भी टाइम दिया है कि हाँ मेरे अंदर फ़ला फ़ला आदत बुरी है ये ये चीज मुझे नहीं करनी है जिंदगी में एक बार हो गई कोई बात नहीं आगे से नहोने पाए क्या आपने कभी मैसूस किया है अपने खुद के बारे में दुनिया जहान में आपको सब नजराता है फ़ला आदमें ये कमी है इसको बोलना नहीं आता इसका दिमाग सही नहीं है ये एहंकारी है ये घमंडी है ये तो चुकली निंदा करने वाला निंदग है पर क्या आपने कभी अपने दिलो दिमाग में सोचा है आप कैसे है जुरूर सोचा करे कम से कम पांस दस मिंट सुबा शाम 24 गंटे में कभी भी सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ अपने लिए दिया करो एकांत में बैठो पहले पानी पियो सारी सोच को छोड़ने की कोशिश करो और फिर एकागरता के साथ सुमरन के साथ सोचो कि आप में कौन से आते अच्छी हैं जिन को और आगे लेके चलो और जो बुरी हैं उन्हें छोड़ दो बजाए कोई आपका साथी आपको टोके आपको बुरा लगेगा आपका मा, बाप, बेन, बाई, दादा कोई भी टोके आपको आज के दोर में ऐसा समय आ गया है खानपान ऐसा हो गया है गुरु पीर फ़कीर भी टोके दे उसकी भी लोग मरोडी खा जाते बाकियों की दो बात छोड़ो तो कोई आपको टोके या रोके क्यों आप रोज पांस, दस मिंट देंगे अपने लिए और फिर अपने आप ही उस आदत को छोड़ दे हंड़ परसेंट हम गरंटी देते हैं जो माली का नाम लेने वाले हैं वो तो हंड़ परसेंट जान जाएंगे आपको कौन सी आदतें लगी होई है नॉर्मल इनसान जो सुन रहे है आप पानी पीजिए थोड़ा सा ओम हरी अला वही गरु को याद कीजिए जिकीन मानो आपको भी फीलिंग आएगी कि हाँ, ये मेरी आदत गंदी है ये मेरी आदत अच्छी है करना बड़ा असान है फिर उस पे अमल करना जरूरी है कि हाँ, इनको छोड़ना है इनको अपनाना है तो आप करके देखेंगे सुखी आप रहेंगे परिवार रहेगा समाज रहेगा तो देश अपने आपी जुड़ गया तो अपनी सोच के बारे में अपनी आदतों के बारे में सोचना अपने आप में बेमिसाल बात है चोटी बात नहीं है